पाकिस्तान अलहदा क्यों हो गया?
पाकिस्तान अलहदा क्यों हो गया, ये वैर है।
पाकिस्तान क्यों बना? उनको ये चाहते ही नहीं थे वो हमारे हमें आज़ादी मिले, वो ये चाहते ही नहीं ना थे।
उन्होंने अभी तक हमारे खिलाफ किया क्या है?
इतना कुछ तो कर दिया, इतने इतने लोगों को तो खिलाफ कर दिया हमारे।
पाकिस्तान में बच्चा भी पैदा होगा ना तो कहेंगे कि इंडिया की साजिश है। नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आए हैं वो वीडियो है निमरा अहमद का और इसका टाइटल है हसीना का एंटी इंडियंस पर वार, पहले बीवी और साड़ी को जलाने को हो जाओ तैयार। अच्छा जी, तो बात सही है, इंडिया आउट कैंपेन कुछ पागल टाइप के बांग्लादेशी चला रहे हैं। उनको लगता है कि जैसे मालदीव ने किया वैसा हम भी करेंगे और हम भगा देंगे इंडिया को और ये और वो। तो काफ़ी लंबे टाइम से ये लोग कर रहे हैं। <laughs> लेकिन बांग्लादेश मालदीव नहीं है, ये बांग्लादेशियों को पता नहीं है। तो हुआ ये कि भाई मामला गड़बड़ाने लगा है, कुछ हो नहीं रहा। अब इस पर जो बांग्लादेश की पीएम है उन्होंने तंज कसते हुए कहा है कि जो लोग, ये बीएनपी वाले हैं शायद, कि जो लोग इंडिया आउट कैंपेन कर रहे हैं सबसे पहले वो अपनी बीवियों को बोले कि साड़ियां जला दें, वो अपनी साड़ियां इंडियन है। <laughs> और भी कई बातें उन्होंने बोली हैं। तो बांग्लादेश के लोगों को पता नहीं समझ में आती है बात कि नहीं आती है, क्योंकि वहां भी तो रेडिकलाइजेशन बढ़ रही है ना भाई, हिंदू मुस्लिम ये सब बहुत बढ़ रहा है, हिंदुओं पर अत्याचार भी कर रहे हैं वहां पे लोग। उनको लगता है कि ओहो हम ही निज़ाम मुस्तफ़ा टाइप के हैं और हम पूरे दुनिया पर कब्जा कर लेंगे और हम तो ये करके रहेंगे। अब उनको क्या पता कि ज़माना बदल गया है। खैर चलिए भाई, तो पाकिस्तान के लोग इस पर क्या कहते हैं, दिलचस्प होगा देखना। चलिए,
आज हम बात करने वाले हैं बांग्लादेश, पाकिस्तान और भारत के हवाले से। बांग्लादेश के अंदर एक मुहिम चल रही थी, इंडिया आउट कैंपेन चल रही थी बीएनपी की जानिब से, जिसको हसीना वाजिद ने क्लियरली शट अप कॉल दी है। बांग्लादेश में जो बोला जा रहा था कि इंडियन प्रोडक्ट्स को बैन किया जाए, इंडिया को बैन किया जाए, इंडिया से कोई ताल्लुकात ना रखे जाएँ, उसको हसीना वाजिद ने आकर क्लियरली माइनस कर दिया। अपनी स्पीच में उन्होंने कहा है कि अगर आप चाहते हैं कि इंडियन प्रोडक्ट्स का खात्मा करें, इंडियन साड़ियों का खात्मा करें, इंडियन चीज़ों का खात्मा करें, सबसे पहले अपनी बीवियों की साड़ियों को और अपनी बीवियों को आग लगा दे। अगर आप चाहते हैं कि आप इंडिया को बायकॉट करें तो आप इंडियन फूड को खाना बंद कर दें और बांग्लादेश में किसी भी किस्म की एंटी इंडिया स्टेटमेंट को नहीं सपोर्ट किया जाएगा। हसीना वाजिद ने आकर पूरे बांग्लादेश में जो जो इंडिया आउट कैंपेन चला रहा था उन सबको शटअप कॉल दी है। बढ़ते हैं अवाम की जानिब, पाकिस्तानी अवाम से जानते हैं कि बांग्लादेश की मोहब्बत भारत से क्यों बढ़ती चली जा रही है। भारत बांग्लादेश भाई भाई कंसिडर किए जाते हैं, जबकि अगर पाकिस्तान की बात की जाए तो बांग्लादेश हमेशा पाकिस्तान को धुतकारता है, बोलता है कि जेनोसाइड की हमें माफ़ी चाहिए। बढ़ते हैं अवाम की जानिब, इस खबर को लेकर क्या कहती है पाकिस्तानी अवाम, जानेंगे लोगों से, मिलेंगे वीडियो के एंड पे।
एक बात नहीं,
हाँ, यानी इंडिया के खिलाफ कोई बात ना करे।
क्यों ना करे भाई, उन्हीं का ही तो सारा काम है, वही तो साजिश कर रही है सारी।
कौन साजिश कर रहा है?
इंडिया।
क्या साजिश की है?
यही पाकिस्तान वगैरह की, ये नहीं हमारे हक में ही नहीं है। अब बंदा क्या करे,
कैसे हक में नहीं है ये भी बताएं।
ले हमारे
और आप तो जैसे हमारे हक के लिए बिल्कुल बुलंद आवाज करके खड़ी हैं, पूरा पाकिस्तान हमारे हक की बात करता है, है ना? नहीं नहीं, इंडिया वाले तो हमारे हक में नहीं है, तुम हो हमारे हक में? अगर हक में होते तो बंटवारा नहीं करते। बंटवारा तुम लोगों ने किया, भारत का एक हिस्सा तुम लोगों ने लिया क्योंकि तुम लोगों को नहीं रहना था हमारे साथ। और अब बात करते हो कि नहीं नहीं ओ अच्छा। <laughs>
दुश्मन मुल्क है, हमारे हक में ही नहीं है, वो तो चाहते ही नहीं हमारे हक में कुछ आए, कोई चीज़ भी हो।
हम चाहते हैं अपने आप को स्टेबल रखना, फिर हम हुए नहीं अभी तक स्टेबल।
ऑब्वियसली हम चाहते हैं। वो हमारे भाई साजिशें ही बहुत लोग कर रहे हैं, फिर इस तरह से इंडिया के लोग ना।
हम इतना स्ट्रांग है जो हमारे खिलाफ ही साजिशें होनी है।
हम इतने स्ट्रोंग हैं नहीं, बस वो समझते हैं ना कि भाई कुछ कर लेंगे।
आईएमएफ के पास हम जाते हैं, हैं सऊदीया से हम रो रहे होते हैं कि हमें कर्जा दो, तो ये कौन सा स्ट्रॉन्गनेस है जो पूरी दुनिया को ही नज़र नहीं आ रही, सिर्फ हमें नज़र आ रही है और दुनिया कह रही है कि वाह यार पाकिस्तान तो हमें बड़ा टफ कंपटीशन दे रहा है, तोड़ो भैया इनको।
वो तो हमारी गुर्बत है ना, अब हम लोग इधर उधर भटक रहे हैं।
मुझे ये बताओ इंडिया ने क्या साजिश की है हमारे खिलाफ? अभी बांग्लादेश की हसीना वाजिद खुद कह रही है कि इंडिया के खिलाफ एक बात नहीं करनी।
हम्म, इंडिया ने ये साजिश की है कि वो तो चाहते ही नहीं ना हम खुश रहे।
हाँ, क्या साजिश है? तो क्या साजिश की है ये तो बता दो।
की होगी कोई ना कोई। हम
ये की होगी कोई ना कोई, ये नहीं पता कि क्या साजिश की है, बस कह रही है साजिश हुई है।
अब देखे मैं तो इंडिया बैठी नहीं ना, मुझे तो पता भी नहीं है क्या हो गया।
आप पाकिस्तान बैठी हुई है ना, तो पाकिस्तान के खिलाफ क्या साजिश किया वही बता दे।
इतना मेरा वैसे दिमाग काम नहीं करता, लेकिन फिर भी
तो फिर आपने ये कैसे कह दिया कि उन्होंने हमारे खिलाफ साजिश की है?
बस दुश्मन मुल्क है ना, पता है उन्होंने साजिश करनी होती है, करनी होती है।
अच्छा मुझे बताओ, बांग्लादेश हमसे टूट गया, आज बांग्लादेश हमसे बहुत नफरत करता है, कहता है कि माफ़ी मांगे पाकिस्तान हमसे, उसमें भी क्या इंडिया की साजिश है?
बस वो भड़काया होगा ना इंडिया वालों ने हमारे खिलाफ।
बांग्लादेशी बच्चे हैं,
बच्चे नहीं है लेकिन बस इधर उधर भटक जाते हैं बेचारे।
इधर उधर भटक जाते, तो हमारी अपनी भी तो करतूतें सही नहीं है ना।
चले कोई नहीं, हमारी करतूतें ठीक नहीं, हम भी तो हालात से मजबूर हैं।
मुझे ये बताएं, किसी आप कह रही है कि बांग्लादेश को इंडिया ने भड़काया, किसी भी मुस्लिम कंट्री से हमारी बनती नहीं है, आप बताएं, वो तो मुस्लिम कंट्रीज हैं, उनमें भारत अपना किरदार कैसे अदा कर सकता है, ये बताएं।
अब इस तरह कर सकता है कि <clears throat> पता नहीं अजीब।
बताएं तो सही, आप बात कर रही हो और आपके पास एक्सप्लेन करने के लिए अपना मौकफ नहीं है।
अब मैं क्या कहूँ।
मुस्लिम कंट्रीज, मुस्लिम कंट्रीज की भी हमसे नहीं बनती, किसी भी मुस्लिम कंट्री की नहीं बनती।
आज एहसास हो रहा है काश पाक स्टडी पढ़ ही ली होती।
काश पाकिस्तान की तारीख पढ़ ली होती।
क्या बात है, ये ये बात तो आपने बिल्कुल ठीक की है, हमारे बच्चों को तारीख का कुछ भी नहीं पता।
हाँ।
बांग्लादेश हमसे सेपरेट क्यों हुआ था, कुछ पता है?
पढ़ा नहीं अभी तक, पढ़ेंगे अभी आएगा ना वो पाक स्टडी का लेक्चर, फिर पढ़ेंगे, फिर भी याद आएगा कुछ। पता लगेगा।
कौन सी क्लास में हो?
सेकंड सेमेस्टर है, अभी अभी लगे
यूनिवर्सिटी में हो ना? यूनिवर्सिटी
रट्टे मार के याद किया।
हद हो गई है।
ये है फ्यूचर पाकिस्तान का। No knowledge, only gossip, only हवा हवाई बातें। और ये यूनिवर्सिटी में पढ़ रही हैं मैडम, ये लेवल का फ़र्क है। अब हमारे यहाँ की किसी यूनिवर्सिटी की बिटिया को देखिएगा, वैसी बेहुदा बातें नहीं करेगी वो कभी। उसकी बातों से आपको नॉलेज झलकेगी, ऐसी डम्ब नहीं नजर आएगी जिनको जाके आ, क्या कहते हैं आ, ब्यूटी पार्लर में ज़्यादा टाइम बिताती हैं, बालों को स्ट्रेट करवाना, कलर करवाना, बाकी सारी चीज़ें करना, बाकी उड़ने पहनने पर ध्यान देना। मैडम थोड़ा पढ़ाई पर ध्यान दे दो, पाकिस्तान का नाम ऊंचा करोगी।
अच्छा मुझे ये बताओ, इंडिया कौन है?
दुश्मन मुल्क है हमारा।
दुश्मन मुल्क है?
हाँ,
सिर्फ हमारा ही क्यों दुश्मन मुल्क है, ये बताओ?
क्योंकि उनका हमारे से वैर है कि पाकिस्तान पाकिस्तान अलहदा क्यों हो गया,
क्या वैर है? पाकिस्तान अलहदा क्यों हो गया, ये वैर है?
पाकिस्तान क्यों बना। उनको ये चाहते ही नहीं थे वो हमारे हमें आज़ादी मिले, वो ये चाहते ही नहीं ना थे।
अच्छा, तो वो नहीं चाहते, उनको गुस्सा है, लेकिन उन्होंने अभी तक हमारे खिलाफ किया क्या है?
हाँ, इतना कुछ तो कर दिया, इतने इतने लोगों को तो खिलाफ कर दिया हमारे, इतने मुल्कों को।
मसलन मसलन
अब मुल्क तो याद नहीं है मुझे,
अफगानी, आपको मुल्क भी याद नहीं है। अफगानिस्तान को फुड़वाने के लिए अड्डे हमने दिए हैं, बांग्लादेशियों को हमने मरवाया, अभी हम कहते हैं कि उनकी साजिश थी, हम खुद बीच में से क्या कर रहे थे उनके साथ?
पता नहीं। एक तो ये मुल्क की ये जो मसले मसाइल है ना, मैं भी मेरे पीछे पड़ गए।
मुझे ये बताओ, हर चीज़ में हमारी गलती है तो हम भारत पर क्यों डालते हैं? किसी दूसरी मुस्लिम कंट्री के साथ उनके ताल्लुकात ख़राब नहीं है, सिर्फ हमारे साथ ही ख़राब है।
बस हम ऐसा ठीक करना ही नहीं चाहते,
वो नहीं ठीक करना चाहती, हम नहीं करना चाहते, दोनों तरफ से ही खराब है।
दोनों तरफ से खराबी है।
ज़्यादा नफरत है किसकी तरफ से है?
हाँ, दोनों। इंडिया हम तो इतनी नफरत करते ही नहीं, हम तो बड़े, हमारे तो बड़े दिल चोर लोग हैं।
कैसे? मैंने देखा है इंटरव्यू में रिकॉर्ड हुआ है, इंटरव्यू इंटरव्यू में रिकॉर्ड हुआ है, इंटरव्यू में रिकॉर्ड हुआ है। उनकी तरफ से क्या हेट है?
उनकी तरफ से बस यही कि हम अलहदा।
हाँ, ये भी नहीं पता, ये भी नहीं पता, लेकिन ये पता है कि एंटी इंडिया स्टेटमेंट देनी है, ये नहीं पता कि उसको एक्सप्लेन कैसे करना है।
हाँ नहीं पता, बस नहीं ना, एक्सप्लेन नहीं ना होता वो, अब अंदर की साजिश है, मैं तो बैठी नहीं ना हुई देख रही हूँ ना।
अच्छा ये बताओ कि अभी बलूचिस्तान में भी प्रोटेस्ट चल रहा है, गिलगित बल्तिस्तान में भी प्रोटेस्ट चल रहा है।
हम्म
जिस तरह से 1971 में हमारे साथ एक बहुत बड़ा हादसा हुआ कि बांग्लादेश अलग हो गया, खुदा न खास्ता अगर कोई और स्टेट अलग हो जाती है तो क्या तब भी हम कहेंगे कि इंडिया का हाथ है?
हम्म
वो तो हमसे राइट्स मांग रहे हैं अपने बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान।
फिर मैं कुछ कह नहीं सकती।
प्रोटेस्ट चल रहा है, वो कह रहे हैं हमें अलग वतन दो,
तो दे देते हैं। <laughs> यही कह सकती हूँ फिर मैं।
फिर से पाकिस्तान टूट जाएगा।
अब मैं क्या करूँ, टूट जाए तो अब इसमें मेरा कसूर है।
आप सपोर्ट करती हो कि टूट जाए गिलगित बल्तिस्तान और बलोचिस्तान को?
किसको? नहीं नहीं यार, मैं क्या कहूँगी अब,
इसमें भी रॉ की साजिश है, इंडिया की साजिश है।
अंदर के मामला कुछ पता नहीं।
ये लो भाई, पाकिस्तान में बकरी भी बच्चा देगी ना, उसमें भी कहेंगे इंडिया की साजिश है, उसमें भी इंडिया की साजिश हो सकती है।
ले बच्चा बकरी ने दिया, उसमें इंडिया की क्या साजिश होगी?
तो मैं वही तो कह रही हूँ कि इंटर
पाकिस्तान में बच्चा भी पैदा होगा ना तो कहेंगे कि इंडिया की साजिश है, बकरी नहीं इंसानों के बच्चे भी पैदा होंगे ना तो कहेंगे कि इंडिया की साजिश है।
इंटरनल मैटर्स हमारे हैं, गलती हम कर रहे हैं, किया धरा हमारा, उसमें इंडिया का कहाँ से हाथ आ गया?
तो फिर पाकिस्तान को कोऑपरेट करना चाहिए ना।
हाँ बिल्कुल
अब इसमें मैं क्या करूँ?
करना चाहिए। Thank you so much.
वो उनके रिश्तेदार <laughs> वो उनकी कुछ लगती होंगी या कोई उनकी साइड पर होंगी।
क्योंकि इंडिया ने बहुत मदद की है बांग्लादेश की,
हाँ, क्योंकि उन्होंने अलहदा जो करवा दिया था उनको।
हमारी गलती नहीं थी।
नहीं, इंडिया की गलती थी क्योंकि इतनी दूर मतलब खुद सेंटर में थे और दूसरी तरफ उन्होंने दे दिया, तो ऐसा ही होगा।
अच्छा, अगर वो दरमियान में
मैडम जाके पढ़िए ना, हमने नहीं दिया था, आपने लिया था, आपके मोहम्मद अली जिन्ना ने लिया था कि एक साइड पे बांग्लादेश भी मतलब पूर्वी पाकिस्तान रहेगा, एक तरफ पश्चिमी पाकिस्तान रहेगा और दोनों तरफ से हम भारत को घेरे रहेंगे। हमने नहीं दिया था, आपने लिया था, आपने मांगा था, मोहम्मद अली जिन्ना आपके कायदे आजम ने मांगा था। स्टडीज मैडम, स्टडीज बहुत जरूरी है और सही तारीख पढ़नी बहुत जरूरी है, वरना आप जैसे लोग ही पैदा होंगे और आप जैसे लोग ही आगे आने वाली नस्लों को बताएंगे गलत इंफॉर्मेशन, फिर पूरी दुनिया आप पर हंसेगी। जाकर ऑपरेशन सर्चलाइट के बारे में पढ़िएगा मैडम जरा, जाकर आपके देश में हमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट है 1971 वॉर पे, जाकर पढ़िएगा। वो आपके जस्टिस से, पाकिस्तान के जस्टिस से, जस्टिस हमूदुर रहमान, उन्होंने रिपोर्ट दी थी कि पाकिस्तानी फौज ने बांग्लादेशी जो पूर्वी पाकिस्तान था वहां के लोगों पर क्या किया था। तब आपको समझ में आएगा, सिर शर्म से झुक जाएगा, उसमें भारत की कोई गलती नहीं थी, कोई साजिश नहीं थी, आपकी गलतियां आपकी साजिशें।
में खुद थे, हमने कौन से बांग्लादेशियों को राइट्स दिए थे मुझे ये बताओ। वो कह रहे थे हमारी ज़बान की भी अहमियत होनी चाहिए, हमने उनकी ज़बान को अहमियत नहीं दी। शेख मुजीबुर रहमान की सीट ज़्यादा थी, हमने वो भी कहा कि आपकी सीट ज़्यादा नहीं है। ज़्यादती तो हमारी तरफ से हुई थी।
नहीं, ऐसा तो नहीं है क्योंकि अलहदा ही इस बेस पे हुआ था, क्योंकि पाकिस्तान, क्योंकि उर्दू ज़बान को उन्होंने कहा था सर सैयद ने, इस वजह से अलहदा हुआ था। ये तो कोई है ही नहीं बात, ये तो उनको राइट्स भी मिले थे, ये सब कुछ मिला था, उनको सीट्स भी दी गई थी थर्टी थ्री परसेंट और सब कुछ दिया था।
क्या राइट्स मिले थे? उनकी सीट्स ज़्यादा थी और हमने माना नहीं था उनकी सीट्स ज़्यादा हैं।
पता नहीं, मुझे तो इतना ही पता है।
उनकी लैंग्वेज को भी हम लोगों ने कोई प्रॉपर इंपॉर्टेंस नहीं दी। हमने कहा था अब ये छोटे छोटे काले काले हम पे राज करेंगे, जब आप इस तरह से किसी के बारे में बोलोगे तो वो हमारे लिए फूल थोड़ी झड़ेंगे।
अब ये तो मुझे नहीं पता, मुझे तो जितना बताया गया मुझे इतना ही पता है।
किसने बताया आपको ये
अब आप समझ रहे हैं क्या बताया गया है? असली बात नहीं बताई गई है, झूठी बातें बताई गई हैं, ये जहन में भरा गया है और ये लोग इसको सच मान बैठे हैं। आप देख रहे हैं इंफॉर्मेशन का खेल कैसे होता है।
ये सब?
टीचर्स ने ही जो बताया, जो पढ़ा है हमने, यही है उसमें तो।
यानी बंगाली गद्दार थे,
नहीं, ऐसा तो नहीं कभी कहा गया, वैसे ही ये साजिशों की वजह से और ये सब कुछ हुआ है।
यानी हमारी गलती कोई नहीं थी।
नहीं, हम तो बिल्कुल सही हैं।
हमने क्या उनको राइट्स दिए थे मुझे बता दे, दो तीन ही चले गिनवा दे,
मुझे क्या पता, मैं छोटी थी,
फिर भी कोई हिस्ट्री की किताबों में पढ़ा हो तो
इतना याद नहीं रहता मुझे।
दो तीन राइट्स जो जिसकी तारीफ बांग्लादेश भी कभी करे। बांग्लादेश ने तो हमेशा कहा है कि पाकिस्तान हमसे माफ़ी मांगे, पाकिस्तान ने हमारे बड़े बंदे मरवाए, ये उनकी अपनी ऑफिशियल स्टेटमेंट है।
मुझे नहीं कुछ पता इस बारे में।
इंडिया का बहुत साथ देते हैं क्योंकि इंडिया ने उनको सपोर्ट किया, इस बारे में क्या कहते हो?
इंडिया तो चाहता ही है था कि अलहदा हो जाए वो।
अच्छा, और हम हमने भी तो नारे लगाए थे, वहाँ वहाँ तुम यहाँ हम,
हैं, ये कब हुआ?
ये हम, ये उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ।
अच्छा,
इंडिया के बारे में सारी बुरी बातें पता ही नहीं, लेकिन जो असल बुरी बात थी, जो असल कांड किए पाकिस्तानियों ने, वो नहीं बताया गया, वो नॉलेज नहीं है। आप, आप नोट कर रहे हैं इस चीज को, किस तरह की नॉलेज भरी जा रही है वहां पर पीढ़ियों में, और ये उसको सच मान बैठे हैं। तो इसीलिए तो बदनामी होती है पाकिस्तान की, हर जगह मुंह छिपाते फिरते हैं पाकिस्तानी, क्योंकि उन्हें लगता है कि अरे ये तो सच तो ये है, जबकि सच बिल्कुल अलग है।
मैं नहीं हुई थी ना उस टाइम।
तारीख तो पढ़ी होगी ना यार,
नहीं, ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ उसमें तो।
क्योंकि गलत तारीख है हमारी झोल।
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता।
अच्छा, हमें तो फिर ये भी गलत बताया गया कि हम लोगों ने सारी जंगें जीती हैं, एक जंग नहीं जीती हमने।
अच्छा, होगा ऐसा ही कुछ।
हाँ, मुझे ये बताएं इंडिया का क्या किरदार रहा है?
इंडिया का यही है कि वो तो पहले ही नहीं चाह रहा था अलहदा हो, तो अलहदा हो गया। अब उसने साजिशें करके सबको अलहदा कर दिया।
अब बलोचिस्तान में और गिलगित बल्तिस्तान में भी प्रोटेस्ट चल रहा है,
बलोचिस्तान वाले तो वैसे ही पंजाब से ना, वैसे ही जेलस है कि क्यों उनको ज़्यादा राइट्स मिलते हैं, उनको ज़्यादा राइट्स मिलते हैं।
तो हम आपने खुद बोल दिया क्यों ज़्यादा राइट्स मिलते हैं, इसका मतलब है हमें ज़्यादा राइट्स मिलते हैं।
ऐसा है नहीं कुछ।
बलोचिस्तान में एक डेवलपमेंट बता दें फिर।
बलोचिस्तान कभी गई नहीं,
कभी गई नहीं, कोई एक अच्छा स्कूल, कोई एक अच्छी यूनिवर्सिटी, कोई एक अच्छा अस्पताल वहाँ पर बता दे जो बलोचिस्तान में हो।
कभी गई
बेशर्मी देख रहे हैं आप, बेशर्मी है ये।
गई होती तो देखा होता मैं
वहाँ पर तो लाइट नहीं है, वहाँ पर तो लोग लकड़ियों पे खाना बनाते हैं। ये राइट्स दे रहे हैं हम।
पता नहीं।
उन्नीस सौ सैंतालीस से पीछे बेचारों को भेज दिया हमने, तो वो अलग वतन नहीं डिमांड करेंगे क्या?
अच्छा,
बताएं
मुझे सच में नहीं पता।
बताएं, अब इसमें भी इंडिया की साजिश है?
हो सकता है।
हो सकता है, यानी हमारी अपनी कोई गलती नहीं है। बिजली के बिल भी ज़्यादा आते हैं ना, तो कह देना ये भी इंडिया ने बना के भेजे हैं।
हम मासूम हैं।
सिचुएशन हो सकती है जो वो कह रहे हैं कि उनके खिलाफ कोई बात ना की जाए।
तो बांग्लादेश तो कहता है कि हमें सपोर्ट बहुत इंडिया ने किया है, हमारे यहाँ पर बहुत से प्रोजेक्ट्स इंडिया के हैं और हमें जब भी ज़रूरत पड़ती है तो इंडिया भाइयों की तरह हमारी मदद करता है। हमने कभी की है भाई बन के उनकी मदद?
हाँ। नहीं, हमने कभी किसी की मदद नहीं की।
नहीं की, तो फिर हमें क्यों अच्छा समझेंगे वो?
क्योंकि हाँ, ये भी है। <laughs>
ये बताएं, बांग्लादेश और इंडिया के ताल्लुकात को आप कैसा देखती हैं?
बांग्लादेश, हाँ, उनके आपस में काफ़ी ताल्लुकात अच्छे हैं क्योंकि अक्सर मैंने देखा है कि टीवी और मूवीज़ में भी उनके बांग्लादेश जो इंडिया के लोग हैं वो काफ़ी आपस में मिलजुल कर रहते हैं एज़ कम्पेयर टू पाकिस्तान और इंडिया के लोग। उनके बीच काफ़ी बॉन्डिंग ज़्यादा है।
काफ़ी बॉन्डिंग ज़्यादा है।
जी।
आपको क्या लगता है, क्या कहोगे आप कि बांग्लादेश में एंटी इंडिया कंपेन को सपोर्ट नहीं किया जा रहा, इंडिया उनके लिए इतना इम्पोर्टेंट कैसे?
हाँ।
हम तो नहीं हुए क्योंकि बांग्लादेश पहले हमारा ही पार्ट था, लेकिन टूट गया। अभी वो इंडिया को भाई बोलते हैं, हमें नहीं बोलते।
इस बारे में कोई आइडिया नहीं है।
कोई आइडिया नहीं है।
नो।
क्या कहते हो, भारत वर्ल्ड को सपोर्ट करने में कितना किरदार अदा करता है कि दुनिया उनको भाई समझती है?
नहीं, मुझे तो नहीं लगता कोई वो सपोर्ट करता है क्योंकि इधर पाकिस्तान को देख लो बर्बाद किया हुआ है। कश्मीर वाली साइड पे अगर देखा जाए लोग तो मर रहे हैं ऐसे, वो तो सपोर्ट तो नहीं करता।
पाकिस्तान को क्या बर्बाद किया इंडिया ने?
इंडिया ने बर्बाद किया है, कश्मीर से आप देख लें, कश्मीर में लोग मरी जा रहे हैं।
हमारे कश्मीर में क्या हो रहा है? हमारा अपना कश्मीर कह रहा है हमें पाकिस्तान से अलग करो, उसके बारे में क्या कहेंगी?
<laughs> वहाँ पे उनको भी वो सहूलतें नहीं मिल रही होंगी।
हाँ, सहूलतें नहीं मिल रही हैं तो ये जुल्म नहीं है फिर?
ये जी, ये जुल्म है, ये पाकिस्तानी जुल्म अपने आप पे खुद कर रहे हैं एक्चुअली।
हाँ, तो हमारे कश्मीर के अंदर हिंदू पंडित भी थे, भगा दिया हमने उनको मार मार के, ये जुल्म नहीं है?
ये जुल्म है क्योंकि
सिर्फ मुसलमानों का खून लाल है, किसी और कम्युनिटी का नहीं है।
नहीं नहीं नहीं, ये बात मैं एग्री करती हूँ।
एग्री करते हो ना कि हर कोई इंसान है।
जी हाँ, हर कोई इंसान है, नहीं हर किसी के अपने राइट्स हैं, बेशक जो मर्ज़ी कल्चर है, जो मर्ज़ी मज़हब है, उनको अपना अपना राइट्स मिलते हैं हर मुल्क में।
और क्या क्या बर्बाद किया इंडिया ने पाकिस्तान को?
और अ, <laughs> नहीं, I guess नहीं।
I guess नहीं किया, या हो गया इतना ही बर्बाद किया जितना होना था हो गया।
न- नहीं, बस जितना होना था हो गया।
नॉलेज बिल्कुल नहीं है निमरा, आपने गलत लोगों से सवाल पूछ रही हैं, बिल्कुल नॉलेज नहीं है इनको, कोई नॉलेज नहीं है। ये लोग मुझे लग रहा है यूनिवर्सिटी या कॉलेज सिर्फ फन करने जाते हैं, नाम के लिए जाते हैं कि फैशन से बन के सज सवर के चलना है, क्लास अटेंड करनी है, थोड़ी गब्बाजी करेंगे, दोस्तों के साथ मस्ती करेंगे, वापस घर चले आएंगे। इनको ना नॉलेज से इनको कोई फिक्र है, ना इनको पढ़ाई से कोई मतलब है। सिर्फ रट्टा मार लो, सवाल के जवाब दे दो, क्या बोल के आए, क्या लिख के आए, क्या पढ़ रहे हैं, इनको कुछ नहीं पता। अब तक तो जितनी बातें सुनी मैंने किसी को कुछ नहीं पता, कुछ नहीं पता।
डम स्टूडेंट्स हैं, डम।
में हमारी गलती थी क्योंकि हमें यही पता है क्योंकि जो बैकग्राउंड है हमें सिर्फ इतना पता है कि भुट्टो की गलती थी और अब देखें कि क्या होता है कि आगे क्या करना है।
अच्छा। बांग्लादेश हमसे नफरत बहुत करता है, आज तक वो कहते हैं कि पाकिस्तान हमसे माफ़ी मांगे।
<laughs> क्यों करता है नफरत वैसे, क्यों माफ़ी जब अगर भुट्टो ने गलती की है तो फिर माफ़ी मांगने में क्या है?
हाँ तो जाहिर है ना, जब उनके इतने लोग मरे, ज़्यादतियाँ हुई, तो फिर जाहिर सी बात है वो हमें हमसे प्यार थोड़ी करेंगे।
कुछ तो चाहिए उनको, अगर माफ़ी मांगने तो वही दे दें आप लोग। हाँ।
अच्छा, मांगनी चाहिए हमें माफ़ी।
अगर वो कह रहे हैं कि हमने उनके साथ गलती की है, उनके साथ गलत बिहेव किया है, तो हमें मांगनी चाहिए।
हाँ, बांग्लादेश इंडिया को बहुत प्रेफर करता है, क्या लगता है आपको? बांग्लादेश का प्यार इंडिया से बहुत है, भाई भाई बोलते हैं आपस में एक दूसरे को।
शायद कुछ अंदर से दे रहे हो, ले रहे हो। <laughs> हाँ।
दे रहे हो, ले रहे हो। इंडिया ने बहुत सपोर्ट भी तो किया है ना बांग्लादेश को, फाइनेंशियल लिहाज से, हर तरह से।
इतना सपोर्ट करेंगे तो जाहिर सी बात है कौन नहीं दोस्त बनेगा।
हमने क्यों नहीं सपोर्ट किया आज तक बांग्लादेश को? इतने इकोनॉमिकल क्राइसिस से गुजर चुका है बांग्लादेश, हमने कोई मदद नहीं की,
बस इनको नहीं चाहिए उन किसी की भी मदद पाकिस्तान को, हालांकि चाहिए लेकिन हाँ।
हमने दी नहीं है मदद बांग्लादेश को, मैं ये कह रही हूँ।
अच्छा, तो अब ये उनसे ही पूछो जिन्होंने नहीं दी। हमें तो नहीं
भारत के बारे में आप क्या कहेंगी? भारत दुनिया की मदद कैसे करता है, आपको कुछ पता है?
आ, मुझे इतना नहीं पता इसके बारे में कि कैसे मदद करता है।
भारत को एज अ कंट्री आप कैसे लेते हो?
अच्छा कंट्री है, मुझे जो लगता है कि जो उधर का मोदी है, गांधी मोदी है, वो उनको अच्छा मतलब यंग जो यूथ है उनको बहुत सपोर्ट करता है।
हाँ, बहुत सपोर्ट करते हैं। हाँ, और वर्ल्ड के लिए वो कैसे लीडर साबित हो रहे हैं?
हाँ जी, इसलिए। अच्छे <laughs> अच्छे हाँ, मुझे तो लगता है अभी जो आपने देखा होगा वहाँ पर सऊदीया में जो वो मंदिर बनाया है उन्होंने, दुबई में दुबई में मंदिर बनाया है, तो दोनों की कोलैबोरेशन से ही बना और इतना बड़ा और इतना खूबसूरत बना हुआ है।
वर्ल्ड के लिए भी अच्छे हैं, वर्ल्ड की मदद कर रहे हैं। हाँ, सऊदीया में, दुबई में भी बना। हाँ हाँ,
अब देख सारे टूरिज्म उधर ही जाएंगे, अब उनका मुनाफा मुनाफा आप देखना कितना होगा, दोनों की दोस्ती कितनी होगी।
हाँ,
बस इंडिया ने इंडिया ने साथ दिया है तो वो दुबई ने उन्होंने बनवा के दिया है ना, उन्होंने कोई अपना मुनाफा देखा होगा अपनी।
हम्म। दुबई के शेख ने कहा था जहां पीएम मोदी हाथ रखेंगे मंदिर वही बनेगा।
मंदिर बनेगा। कितना प्यारा उन्होंने मंदिर बनाया और उनका फ़ायदा ही फ़ायदा।
हाँ हाँ हाँ, तो तमाम मुस्लिम कंट्रीज़ के साथ उनकी बनती है।
अब तो दोस्त हैं अब वो दोनों, तो
बांग्लादेश उनकी मिसालें देता है, अफगानिस्तान उनकी मिसालें देता है, दुबई सऊदीया के साथ उनकी बनती है। हमारे साथ क्या तकलीफ है?
बस हमारे साथ होगा कोई तकलीफ है, <laughs> कोई पर्सनल तकलीफ होगी।
हमारे साथ क्यों नहीं बनती? किसको तकलीफ है, हमें या उनको?
मुझे लगता है दोनों को ही आपस में एक दूसरे से।
हमें ज़्यादा है या उनको?
आ, अब इतना नहीं मुझे पता कि हमें क्यों।
अच्छा, ये बताओ कि आपको क्या लगता है बांग्लादेश को सपोर्ट कितना किया भारत ने, कुछ पता है आपको?
आ, मुझे इतना नहीं पता कि उन्होंने कितना सपोर्ट किया, लेकिन उन्होंने किया होगा, सपोर्ट किया है, सपोर्ट किया है उन्होंने।
उन्होंने किया सपोर्ट। Thank you so much.
क्योंकि उन्होंने उस पर जब सेपरेट हुआ था बांग्लादेश से पाकिस्तान तो उस टाइम बहुत सपोर्ट किया था इंडिया ने इसलिए।
हम्म, हर लिहाज से सपोर्ट किया था।
मिलिट्री भी उसको इकोनॉमिकली भी बहुत सपोर्ट किया था।
हाँ हाँ, आप क्या कहते हैं, किस किस्म कितनी सपोर्ट आज बांग्लादेश को मिल रही है इंडिया से कि वो दोनों आपस में भाई बन गए, जबकि जो बांग्लादेश हमसे अलग हुआ था, हमसे वो कहते हैं कोई ताल्लुक नहीं रखना चाहते हम पाकिस्तान से।
क्योंकि उस टाइम पे शायद पाकिस्तान की भी गलती थी कि उन मुझे कुछ ज़्यादा इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं, लेकिन जब मेरे ख्याल में उनकी पॉलिटिकली जब वो आना आना चाह रहे थे, उनको मैंडेट भी मिला था, तो वो भुट्टो ने, जो हमें पता है, भुट्टो ने उस पर उनको नहीं दिया, तो वो सारा टेक ओवर कर लिया था। तो वो फिर उनकी I think Sheikh Mujibur Rahman थे उस टाइम पे, हाँ वो थे, तो उन्होंने फिर सेपरेट का वो फिर ऐलान किया था कि हम लोग नहीं रखना चाहिए, तो फिर इंडिया ने सपोर्ट किया।
हाँ, शेख मुजीबुर रहमान थे।
तो फिर मेरे ख्याल में ये चीज़ ठीक है, जो आपको मुश्किल टाइम का साथ देता है फिर वही आपको याद रहता है।
हाँ, हमने कितना साथ दिया बांग्लादेश का जब भी वहाँ पर क्राइसिस आए हैं, कुछ साथ दिया हमने?
मुझे कुछ आइडिया नहीं इसके बारे में, लेकिन अगर आ, कोई मुश्किल आए तो मुझे लगता है पाकिस्तान हमेशा हर किसी के साथ खड़ा होता है।
अच्छा, किसके साथ खड़े हुए हैं पहले मुझे ये बताएं।
पाकिस्तान हाँ। पाकिस्तान चाइना के साथ है। पाकिस्तान क्यों
पाकिस्तान चाइना के साथ नहीं, चाइना पाकिस्तान के साथ है। वो हमें लोन देते हैं, हमने कब चाइना को लोन दिया?
सपोर्टिव तो है ना, बिल्कुल देते हैं। मैं ये कहने अब साथ है, साथ है, ये नहीं है कि उन्होंने छोड़ा। अगर चाइना हमसे हेल्प मांगे तो पाकिस्तान तो फ़ौरन फ़ौरन जाएगा।
चाइना को हमसे कौन सी हेल्प आज तक उन्होंने मांगी है, या हमने कौन सी चाइना को हेल्प दी है?
मैं आपसे कह रही हूँ कि वो मांगे तो हाँ बिल्कुल हाँ।
हाँ, उनकी प्रोडक्ट उनकी प्रोडक्ट्स हम लोग, अच्छा मुझे बताइए, तुर्की में ज़लज़ला आया था, हमने उनकी मदद क्यों नहीं की?
हम्म
उनका भिजवाया हुआ सामान हमने उनको वापस कर दिया। आप तुर्की ने हमें बड़ा सुनाया भी था कि ये क्या हरकत है। अफगानियों की कितनी मदद की हमने?
नो कमेंट्स।
<laughs> नो comment. तो किसके साथ हम खड़े हो सकते हैं बताएं? जब दुनिया को ज़रूरत पड़ती है तब हम आंखें फेर लेते हैं।
हाँ ये मैं क्या कह सकती हूँ, ये तो सारा ऊपर जो बैठे हुए हमारे वही सारा कुछ देख रहे हैं, अभी भी कोई हालात नहीं है खैर से।
हाँ हाँ, ये बताया कि आस पड़ोस हमारी जितनी भी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उन सब के साथ इंडिया की बॉन्डिंग बहुत अच्छी है, ठीक है। फिर हम कह देते हैं कि ये मुस्लिम कंट्रीज़ जो हैं ये हमसाया ममालिक जो वो गद्दार है, इसके बारे में आप क्या कहोगे?
क्योंकि हमें पाकिस्तान में जो हमारे जो पॉलिटिकल पार्टीज़ पर बैठी हुई हैं, हमारी जो कह सकते हैं कि हुक्मरान है हमारे ऊपर, उनको सिर्फ यही है कि हम लोग सिर्फ हुकूमत करें, उनको लोगों से कोई गर्ज नहीं है। सिर्फ वो चाहते हैं कि मुल्क हमारे नाम हो, हम लोग चलाएं। और इंडिया का सोचता है, इंडिया हर चीज़ के बारे में सोचता है। हम लोग देखें, हम अब वो उन्होंने एक एक चीज़ को कहाँ तक पहुँचा दिया और पाकिस्तान सिर्फ यहीं पे फंसा हुआ है।
हाँ, हम्म।
हमने हुकूमत करनी है बस।
अच्छा, अब आप मुझे ये बताएगा कि तमाम जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं उनकी पाकिस्तान के साथ बनती तो नहीं है, ठीक है। अफ़गानिस्तान ने आप आपने रिसेंटली देखा।
देखिए, बात तो सही है, आप लोग टाइम लूप में फंसे हुए हैं, उससे बाहर निकलना ही नहीं चाहते, और इनफैक्ट आप लोग और पीछे जा रहे हैं, पीछे जा रहे हैं, पीछे जा रहे हैं, पीछे जा रहे हैं। रही बात भारत और बांग्लादेश के रिलेशंस की, तो देखिए बांग्लादेश की आज़ादी के लिए हमारे 4000 से 5000 जवानों ने बलिदान दिया है। पाकिस्तान से जो लड़ाई हुई थी, शायद तेरह दिन की लड़ाई थी या सोलह दिन की लड़ाई थी, तेरह दिन की लड़ाई थी, तीन दिसंबर को शुरू हुई थी और सोलह को ख़त्म हो गई थी। वो तिरानवे हज़ार जनरल नियाजी ने सरेंडर कर दिया तिरानवे हज़ार के साथ, तो ख़त्म हो गई थी। लेकिन तब तक तेरह दिन में हमारे तीन हज़ार से पाँच हज़ार के बीच आंकड़ा है, करीब करीब मान लीजिए साढ़े चार हज़ार पाँच हज़ार हमारे जवान, उन्होंने अपनी जान देकर बांग्लादेश को आज़ाद करवाया। तो ये बांग्लादेशियों को भूलना नहीं चाहिए। शेख हसीना को पता है कि किस तरह से उनको और उनकी जान भारत के लोगों ने बचाई, भारत की आर्मी ने बचाई, उनको आइडिया है। मुजीबुर रहमान को कैसे बचाया, उनको ये भी आइडिया है। लेकिन कुछ बांग्लादेशी जो पाकिस्तानी फौज में उस समय की पैदाइश थे, जाकर पढ़िएगा, चिल्ड्रन ऑफ वॉर या चिल्ड्रन ऑफ कुछ करके है वो, आप जाके पढ़िएगा वो बांग्लादेश के बारे में कि पाकिस्तानी फौज ने क्या किया था बांग्लादेश की महिलाओं और बच्चियों और लड़कियों के साथ। पढ़ेंगे तब तो आप लोगों को समझ में आएगा कि बांग्लादेश आपसे नफरत क्यों करता है। लेकिन पढ़ना आपने है नहीं, जानना आपने है नहीं। आप तो लगता है कि वो भी मुसलमान, हम भी मुसलमान, तो हम तो भाई भाई। जी नहीं, अगर ऐसा होता तो 71 में बांग्लादेश टूटता ही नहीं। कोई मुसलमान भाई भाई नहीं होता, सब अपना फायदा देखते हैं, हर कोई अपना फायदा देखता है। मुजीबुर रहमान ने अपना फायदा देखा, जब वो पावरफुल थे उनको ज़्यादा सीट मिली, आपने उनको पीएम बनने नहीं दिया क्योंकि वो काले बंगाली थे और गोरे पंजाबी पाकिस्तानी पंजाब वाले कैसे बर्दाश्त करते, तो हो गया जी कांड। यही काम आप अभी बाकी लोगों के साथ कर रहे हैं, बलोच के साथ, पश्तूनों के साथ, सिंधियों के साथ। तो धीरे धीरे चल ही रहा है मामला, देखते रहिए क्या होता है। और रही बात बांग्लादेश की, तो हम मदद कर रहे हैं, लेकिन बांग्लादेश में जिस तरह से रेडिकलाइजेशन बढ़ रही है, और करो ना इंडिया बाइकआउट कर दो ना भाई, अपनी बीवियों के साड़ियाँ जला दो, जो दवाइयाँ खा रहे हो दवाइयाँ जला दो। हॉस्पिटल में हमारे कलकत्ता में और पश्चिम बंगाल में जो हमारे लाइन लगा के खड़े रहते हो तुम लोग इलाज कराने के लिए, अपने यहाँ के डॉक्टर से कराओ ना इलाज, बंगाली डॉक्टरों से। बंगाली दवाखाना खोल रखा है ना उन लोगों ने उधर बांग्लादेश में, क्यों नहीं कराते हो, इधर क्यों आ जाते हो कराने इलाज? हर जरूरत के लिए तो भागते हो तुम लोग भारत। तो जो बंगाला बांग्लादेशी जो सुन रहा है मेरी बात, जिसको इंडिया पसंद नहीं है, जिनको हिंदू पसंद नहीं है, तो दवाई खाना बंद कर दो अभी से। दवाइयां यहीं से जाती हैं। हमारे सामानों का इस्तेमाल करना बंद कर दो फौरन, तब तो आटे दाल का भाव पता चलेगा। और चिंता मत करो, बहुत जल्द पता चलने वाला है। वैसे मैं फिर कहूंगा कि ज्यादातर जो बांग्लादेशी हैं वो बोलते नहीं है, चुप रहते हैं, उनको पता है कि इंडिया की इंपॉर्टेंस क्या है। लेकिन एक परसेंटेज ऑफ बांग्लादेश ये भी हैं जो हमेशा भारत की बुराई, भारत के खिलाफ, भारत ये भारत वो, क्योंकि वो रेडिकलाइज्ड हो रहे हैं, वो मुस्लिम हिंदू करते हैं। लेकिन इन्हीं हिंदुओं के बदौलत तुम्हें देश मिला था, और इन्हीं हिंदुओं की बदौलत अभी तुम्हारा इलाज भी होता है, मरने से बचते हो, और इन्हीं हिंदुओं के बदौलत तुम्हें कपड़े भी नसीब होते हैं।
तो जो टेक्सटाइल टेक्सटाइल पर ज्यादा बहुत हीरो बन रहे हो ना तुम, हमारा बिजनेस ये है वो है, वो तो हमारे यहाँ से कॉटन जाता है तुम्हारे यहाँ। जिस दिन हमने कॉटन बंद कर दिया ना, सारा तुम्हारी फैक्ट्रीज बंद हो जाएंगी। जाकर पढ़ लेना कितना कॉटन हमारे यहाँ से तुम्हारे यहाँ इंपोर्ट होता है। उगा लो कॉटन अपने यहाँ, मत करो इंपोर्ट भारत से, नंगे हो जाओगे नंगे। लेकिन पढ़े लिखे बांग्लादेशी समझते हैं। खैर आप comment करके बताएं आपका क्या कहना है। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।